हेलो फ्रेंड्स आगता आप सभी का एक बड़ फिर हमारी यूटियो फैमिली सेफ लाइश्टाइल में जहां आपको मिलती है हेल्थ एंड ब्यूटिस रिलेटिड वीडियो और हमारा आज का टापिक है कि मेकप करने के बाद आपके फेस पर पिंपल या फिर दागदबी क्य तो फ्रेंड्स बेना टाइम वेश्ट किया हम अपनी वीडियो को शुरू करते हैं आज कल सभी लेडिजे मेकप करते समें एक परफेक्ट लुक पाना चाहते हैं और उसके लिए वह तरह तरह के मेकप प्रोड़क्ट्स का यूज करते हैं लेकिन कई बार जादा अच्छा क करने के चकर में चीजें बिगड़ जाती हैं इसलिए जब भी आप मेकप प्रोड़क्ट्स खरीदे खरीदते हैं तो इन चार बातों का ध्यान जरूर रखें फर्स्ट है स्किन टाइप का ख्याल जरूर रखें फ्रेंड्स हम सभी के स्किन एक तरह की नहीं होती सब के स्कि जान लेकि वह किस तरह की है I mean to say oily है या फिर dry है sensitive है या फिर mildly है और उसके हिसाब से आप प्रोड़क्ट्स खरीदें तो वह आपके स्किन को सूट करेगा and next है कि ingredients का ख्याल रखें फ्रेंड्स मेकप प्रोड़क्ट्स लेते समय इस बात का जरूर ध्यान रखें कि आप ज तो प्रोड़क्ट्स खरीदे समय ध्यान रखें कि उस प्रोड़क्ट्स में क्या-क्या चीज़ें मिली हुई है और वो किन ingredients से बना हुए है and third difference अपने skin tone का भी ख्याल रखें हम सभी की skin tone अलग-अलग होती है और हमें उसी की हिसाब से खरीदना चाहिए क्योंकि skin tone किसी की cool होती है किसी की warm होती है और किसी की neutral होती है तो अपने skin tone के हिसाब से भी product खरीदे वह आपकी skin को ज्यादा सूट करेगा and last difference expiry date जरूर चेक करें वैसे तुम सभी products की expiry date चेक करते हैं बट कई बार हम जल्दी जल्दी में कुछ products खरीते समय उनकी expiry date चेक करना भूल जाते हैं जिससे हमारे skin पे उसके कई side effects पढ़ जाते हैं तो इसलिए products को खरीते समय expiry date जरूर चेक करें friends यह छोटी छोटी information थी जो mostly लोगों को पता होती है बट कुछ लोगों को नहीं पता होती तो friends यह थी हमारी आज की वीडियो और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जब तक के लिए घर पर रहें सुरक्षित रहें और इससे related कोई भी query हो या फिर कोई भी टाउट हो तो हमें कमेंट में जरूर पूछें और इंस्टा पर मुझे फॉलो करें थैंक यू friends मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में करते हैं करते हले हैं करते हैं है